दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। और आज है 29 अप्रैल 2020। शहर से, खासकर प्रयागराज से स्टूडेंट्स अपने अपने घर जा रहे हैं। जो लोग अपने घर जा रहे हैं बसों से, सुरक्षित जाएं, सावधानी पूर्वक जाएं, यही हमारा सबसे पहले कहना है। जो भी शिफ्ट हो रहे हैं जहां से भी, सावधानी पूर्वक जाएं, ठीक है। सरकार ने सुविधा दी है, अच्छी बात है, लेकिन आप लोग सावधानी पूर्वक जाएं क्योंकि कोरोना का संकट बहुत ही गंभीर है। तो दोस्तों, जैसा कि मालूम है, lets crack UP exam सब इस चैनल का नाम है। उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए एकमात्र ये चैनल ऐसा है जहां पर सब कुछ आपको यहीं पर मिल जाएगा, सारी सुविधाएं टॉप Educators के माध्यम से, क्वालिटी कंटेंट के माध्यम से आपको यहाँ पर नॉलेज दिया जाएगा। बहुत जल्द हम जब लॉकडाउन हटेगा तो स्टूडियो, अपना स्टूडियो का काम कंप्लीट करेंगे और आपको लाइव आकर क्लास दिया करेंगे, ठीक है। तब तक थोड़ा सा वेट करना होगा दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। आपको बता दूं कि UPPSC के एग्ज़ाम्स जो हैं उनके लिए, उनको टालने के लिए नोटिफिकेशन जारी करने की मांग बहुत तेज़ी से उठ गई है। आज के न्यूज़पेपर्स में भी आप देख सकते हैं इन सब चीज़ों के। हालांकि आयोग कुछ अगर एक्शन लेता है, कोई अगर निर्णय ऐसा लेता है या निर्णय लेने वाला होता है तो हम अपडेट करेंगे। आयोग की तरफ से ऐसा कुछ नहीं है। लोग बाहर के जो नेता लोग हैं, जो, अ, हमेशा छात्रों के हित में काम करते हैं, उनकी तरफ से एक डिमांड की गई है, ठीक है। बात करें 29 अप्रैल की आज की दोस्तों, तो अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस के रूप में मनाया जाता है आज के दिन को। क्यों, कब से मनाया जाता है? 29 अप्रैल 1982 से। कौन मनाता है? अंतर्राष्ट्रीय थिएटर इंस्टीट्यूट। ये अंतर्राष्ट्रीय थिएटर इंस्टीट्यूट है क्या दोस्तों? विश्व का सबसे बड़ा रंगमंच का एक संगठन है और ये यूनेस्को का एक संगठन है। यूनेस्को ने इसकी स्थापना की थी, अंतर्राष्ट्रीय थिएटर इंस्टीट्यूट की। तो एक विशिष्ट संस्था है यूनेस्को की है। इसकी एक कमेटी है, अंतर्राष्ट्रीय डांस कमेटी, जिसके द्वारा इस दिवस का आयोजन, नृत्य दिवस का आयोजन होता है। नृत्य के प्रति लोगों में रुचियां, अ, पैदा करने के लिए जो तमाम नृत्य हैं, शास्त्रीय नृत्य से लेकर के वर्तमान में जो नृत्य किए जाते हैं, उन सबको संरक्षण प्रदान करना, उनका विकास में योगदान करना, उनसे संबंधित जो जुड़े हुए लोग हैं उनके सुरक्षा के लिए, अर्थात सुरक्षोपाय जो जीवन रक्षोपाय हैं उनके लिए सुविधाएं कैसे और ज़्यादा डेवलप हो सकती हैं, किस तरह से जो पुराने नृत्य हैं उनको संरक्षित रखा जा सकता है, ये सभी कार्य किया जाता है इस थिएटर इंस्टीट्यूट के द्वारा। ठीक है, यूनेस्को के बारे में हमने आपको थिएटर इंस्टीट्यूट की स्थापना कब हुई थी पूछ सकता है, तो 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका भी मुख्यालय पेरिस में ही है, फ्रांस में ही। जैसा कि हमने बताया था यूनेस्को के बारे में कई बार बचा, बता चुके हैं, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक व सांस्कृतिक संगठन, जिसका कि, जिसकी स्थापना 4 नवंबर 1946 को हुई। भारत भी 1946 से ही यूनेस्को का सदस्य है। वर्तमान में यूनेस्को के जो प्रमुख हैं आंद्रे अजोले हैं। इतना चीज़ें आपको याद रखनी है। कुछ नृत्यों की बात अगर हो रही है नृत्य की, तो भारत के कुछ नृत्य और संबंधित राज्य पूछता है, तो कुछ जो प्रसिद्ध नृत्य हैं उनका नाम और राज्यों का नाम मैं ले रहा हूं, आप याद रखिएगा। कथकली ये केरल का नृत्य है, मोहिनीअट्टम ये भी केरल का है, शास्त्रीय नृत्य ओडिसी ये उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है, कथक ये उत्तर प्रदेश का है और एकमात्र उत्तर प्रदेश का, उत्तर भारत का ही शास्त्रीय नृत्य है कथक। भरतनाट्यम ये तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है और किच-, कुचिपुड़ी ये आंध्र प्रदेश का है। मणिपुरी जैसा कि मणिपुर नाम से ये मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है। तो ये सब पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। अगला है पिच ब्लैक अभ्यास। क्या पिच ब्लैक अभ्यास ये क्या है? तो रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स, ठीक है, R A A F, Royal Australian Air Force द्वारा आयोजित द्विवार्षिक 3 सप्ताह का बहुपक्षीय वायु युद्ध प्रशिक्षण अभ्यास है, जो कि जुलाई अगस्त में संपन्न होना था, किंतु कोविड नाइन्टीन के चलते ये भी रद्द कर दिया गया। विभिन्न कार्यक्रमों के जैसे रद्द होने की सूचनाएं जारी हो रही हैं, उसी तरह अब पिच ब्लैक अभ्यास भी रद्द हो गया। ये इसमें भारत भी भाग ले रहा है 2018 से। आपको बता दूं द्विवर्षीय है, पिछला आयोजन 2018 में हुआ था, जिसमें पहली बार भारत, भारत ने, भारतीय वायुसेना ने भाग लिया था, ठीक है। लेकिन और इसको इसके साथ ये भी बता दूं बहुपक्षीय अभ्यास है। बहुपक्षीय मतलब इसमें भारत ही नहीं, इसके पहले से अमेरिका, जापान और सिंगापुर, थाईलैंड आदि देश, कनाडा हो गया, भाग लेते रहे हैं, ठीक है ना। तो ऑस्ट्रेलिया में, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाता है। तो ये प्रशिक्षण रद्द हो गया। महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत ने 2018 से इसमें भाग लेना शुरू किया। ऑस इंडेक्स क्या है? तो ऑस इंडेक्स दोस्तों ये भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य संयुक्त नौसैन्य अभ्यास है, जिसको ऑस इंडेक्स नाम दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया इंडिया, यहाँ से पता, ऑस्ट्रेलिया इंडिया एक्सरसाइज।
दोस्तों ये है ऑस्ट्रेलिया और ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, और ये पूर्वी भाग को जिसको क्वींसलैंड कहते हैं, ठीक है। ये साउथ ऑस्ट्रेलिया और नॉर्थ टेरिटरी ये है, यही नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में ही, ठीक है, ये आयोजित होता है। आपको बता दूं कि अक्सर आता है कि नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया मतलब ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में कौन सा सी है, तो तिमोर सी है, अरफुरा सी है, ठीक है, कोरल सी ये पूर्व में स्थित है। एक बार आया था प्रश्न कि दक्षिण से उत्तर, उत्तर से दक्षिण सजाना है जो ऑस्ट्रेलिया के कुछ शहर हैं महत्वपूर्ण, तो सबसे पहले तो ये कैनबरा जो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, इसके ऊपर सिडनी है उत्तर में, ठीक है ना। तो यही पूछा था, न्यू कैसल, फिर सिडनी, फिर कैनबरा और लास्ट में मेलबर्न। तो उत्तर से दक्षिण सही क्रम यही होगा, न्यू कैसल, सिडनी, कैनबरा और फिर मेलबर्न महत्वपूर्ण है। अगला है सऊदी अरब। देखिए सऊदी अरब में कुछ वर्षों से आप देख रहे होंगे तमाम महिलाओं से, बच्चों से जुड़े सुधार किए जा रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र की कुछ अच्छी चीज़ों को लगातार अपनाता जा रहा है सऊदी अरब, ठीक है। जो कट्टर पंथ था वो थोड़ा-थोड़ा अब वो लिबरल होता जा रहा है, आपको देखने को मिल रहा होगा। तो सऊदी अरब ने नाबालिग अपराधों के मृत्युदंड पर प्रतिबंध लगा दिया है अपने देश में, अर्थात अब नाबालिग अपराधियों को मृत्युदंड की सजा नहीं दी जा नहीं दी जाएगी। ध्यातव्य है कि बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन जो हुआ था उसमें रियाद ने, अर्थात सऊदी अरब की जो राजधानी है रियाद कहते हैं, सऊदी अरब ने इस पर हस्ताक्षर किया हुआ है। तो ये जो फैसले हैं, ये जो महत्वपूर्ण फैसला है वो इस कन्वेंशन के अनुरूप है, ठीक है ना, ये इस कन्वेंशन के अनुरूप है। आपको बता दूं बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन ये 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को हस्ताक्षरित हुआ था, पारित हुआ था। 20 नवंबर को ही बाल अधिकार दिवस भी, अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस भी मनाया जाता है। इस कन्वेंशन में भारत कब शामिल हुआ आप पूछ सकता है, तो उन्नीस सौ बानवे में भारत इस कन्वेंशन में शामिल हुआ था। अब सऊदी अरब की स्थिति की बात करें मानचित्र में, तो आपको सऊदी अरब दिख रहा है। तो सऊदी अरब मध्य पूर्व का एक महत्वपूर्ण देश है। ये सुन्नी इस्लामिक कंट्री है, यहाँ पर इस्लामी राजतंत्र है, ठीक है। और अगर देखें तो दक्षिण में यमन और ओमान स्थित हैं इसके, ओमान और यमन, और ज़्यादा दक्षिण में ये हिंद महासागर है, अरब सागर जो है। अगर पूर्व में देखें तो पर्सियन गल्फ है, फारस की खाड़ी है, संयुक्त अरब अमीरात है, ठीक। और पर्सियन गल्फ के पार में कौन सा है देश? ईरान स्थित है, ठीक है ना, ईरान स्थित है। अगर इसके उत्तर में देखें तो इराक और जॉर्डन है, ठीक, इराक और जॉर्डन है। और उत्तर में इसके इजराइल और यहीं पर फिलिस्तीन है। अगर हम इसको जूम करें तो फिलिस्तीन आपको दिख जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा पूर्व की तरफ ही देखिए, ये रियाद है, इसकी राजधानी है, मध्य में एकदम स्थित है। रेगिस्तानी पूरा है ये इलाका, उष्णकटिबंधीय रेतीला इसके इसकी धरती है पूरी सऊदी अरब की। और बहरीन, कतर, यूनाइटेड अरब अमीरात, कुवैत, ये सभी इसके पूर्व की तरफ स्थित हैं। तो अक्सर एग्जाम्स में आ सकता है, अगर आप मानचित्र देखते रहेंगे, देखे रहेंगे तो आपको याद रहेगा ये। अंतिम खबर है आज की, अंतिम खबर है कि हबल टेलीस्कोप, जो कि अंतरिक्ष टेलीस्कोप है नासा का और यूरो, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से नासा ने भेजा था, उसके 30 वर्ष पूर्ण हो गए 2020 में। तो हबल भेजा कब गया था? 25 अप्रैल 1990 को भेजा गया था। तो 25 अप्रैल 2020 को इसके 30 वर्ष पूर्ण हो गए। किस अंतरिक्ष यान से भेजा गया था? तो डिस्कवरी से भेजा गया था, नासा ने भेजा था, जो कि अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है, जिसके बारे में कई बार मैं बता चुका हूँ, और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की सहायता से इसको भेजा था। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही current affairs में फ़िलहाल। और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो, Unacademy लर्निंग ऐप, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय, किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। या फिर चाहें तो Subscription लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। Subscription आपको एक मंथ से लेकर के दो साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात एक साल एक महीने से लेकर आप दो साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी Subscription चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी। ठीक है, तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 referral code अवश्य यूज़ करिएगा। ठीक है ना, तो 12 महीने का कोर्स में जैसे सात हज़ार रुपये आपका लग रहा है, तो 24 महीने कोर्स में उसी कोर्स में इक्यानवे सौ रुपये लगेंगे। तो आपका दो वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो दो साल के लिए Subscription ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं। ठीक है, तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।